Hello everyone, welcome back to literature people. मैं मधु पांडे। आज हम लोग देखने वाले हैं sphotatheory के बारे में। Literary criticism and theory, Indian aesthetics का इम्पॉर्टेंट पार्ट है ये। तो शुरू करते हैं। स्फोटा का मतलब क्या होता है? बस्टिंग, ओपनिंग, स्प्रोट, ठीक है, बस्ट होना। ये एक इम्पॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है इंडियन ग्रामेटिकल ट्रेडिशन का, व्याकरण का। ये एक इम्पॉर्टेंट टॉपिक है। ये जो थियोरी है इसको एसोसिएट किया जाता है भरतहरि से। ये भरतहरि की थ्योरी है। इंडिक लिंग्विस्टिक थ्योरी के ये इम्पॉर्टेंट फिगर हैं, अर्ली फिगर हैं। इनका एक वर्क है वाक्यपदिया, उसका पार्ट है ये। और इसमें वर्ड्स और सेंटेंसेस के बारे में इस वर्क में बताया गया है। ये वर्क को तीन बुक में डिवाइड किया गया है। पहली द ब्रह्मकांडा, दूसरी वाक्यकांडा, तीसरी पदाकांडा। और इन्होंने जो एक्ट ऑफ स्पीच होता है, मतलब हम कैसे बोलते हैं, इस चीज़ को तीन पार्ट में डिवाइड किया है। वही हमारा जो Phonetics वाला कॉन्सेप्ट, ऑडिटरी, अकॉस्टिक, आर्टिकुलेटरी वाला सिस्टम, ठीक है। इस चीज़ पे एक्चुअली मैंने पूरा एक वीडियो बनाया हुआ है, Phonetics का पूरा एक प्लेलिस्ट है, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में ऐड कर दूँगी, तो पूरा वीडियो देख लेना, तो वो ये कॉन्सेप्ट पूरा अच्छे से समझ में आ जाएगा। भरतहरि ने कौन से तीन नाम दिए हैं इस चीज़ को? पहला है कंसेप्टुअलाइजेशन, जिसको हम लोग कहते हैं पास्यंती। दूसरा है परफॉर्मेंस, मध्यमा। तीसरा है कंप्रहेंशन, वाक्यहरि। मतलब कि पहले जो है ये जो स्पीकर होता है, जो पास्यंती होता है, वो स्पीकर करता है, मतलब मुंह से बोलता है, ठीक है। फिर परफॉर्मेंस, वो जैसे जब भी हवा में ट्रैवल होते हैं वो सब चीज़ें। फिर जो तीसरा है वो कैसे जो रिसीव कर रहा है इंसान, जो कैसे परसीव कर रहा है दूसरा इंसान, उस चीज़ पे डिपेंड करता है। अभी जैसे कोई एक जना है, कुछ बोल रहा है, ठीक है, वो फर्स्ट हो गया, कैसे वहाँ तक मतलब ऑडियंस तक वो चीज़ें, लिसनर को वो चीज़ें पहुँच रही हैं, वो सेकंड हो गया। और वो लिसनर कैसे परसीव कर रहे हैं, वो तीसरा हो गया। ये इस चीज़ का मतलब तब तक नहीं रहेगा जब तक कोई सामने सुनने वाला ना हो। अब कोई सुनने वाला ही नहीं होगा तो स्पीकर के बोलने का मतलब ही नहीं है। भरतहरि ने अपने वर्क वाक्य पदिया में लिखा था कि जो मीनिंग होती है वर्ड की या सेंटेंस की, वो जो चीज़ कम्युनिकेट करती है, मतलब वर्ड और सेंटेंस की मीनिंग को जो चीज़ कम्युनिकेट करती है उसको स्फोटा कहते हैं, जिसके कि तीन प्रकार होते हैं। वर्ण स्फोटा, जिसको स्फोटा ऑफ वर्ण कहते हैं, जिसका लिटरली मीनिंग होता है अल्फ़ाबेट, जैसे ए बी सी। तो इसका कह सकते हैं मतलब वर्ण स्फोटा का जो रेफरेंस है, जो इसका मीनिंग है, वो लेटर्स से है, मतलब अल्फ़ाबेट से है। दूसरा है पाद स्फोटा, स्फोटा ऑफ पास, इसमें वर्ड्स की मीनिंग होती है, उसके में अल्फ़ाबेट की थी, मतलब ए बी सी, अब इसमें वर्ड्स की है, जैसे बस।
और थर्ड है वाक्य स्फोटा, और इसमें जो पूरे पूरे वाक्य की मीनिंग होती है, जैसे कि सेंटेंस। ओके, जैसे फर्स्ट वाले में टी, सेकंड वाले में बस और थर्ड वाले में कह सकते हैं द बस इज़ हियर, मतलब अल्फ़ाबेट, शब्द ऑफ इस सेंटेंस। भरतहरि कहते हैं ऐसे कोई भी नॉलेज नहीं है जिसको शब्दों के बिना एक्सप्रेस किया जाए, मतलब उसका वर्ड्स के साथ रिलेशन रहेगा ही तभी हम किसी भी नॉलेज को एक्सप्रेस कर सकते हैं, मतलब दूसरे को समझा सकते हैं, दूसरे को बता सकते हैं। भरतहरि यह अपने काम में लिखते भी हैं, अपने वर्क में लिखते हैं, all all kinds of meaning depend upon the power of words. It is through words that all is difference as perceived. There is no cognition in the world in which language does not figure. All language is at words intertwined with language. It is through the word that the object is stabilizer. All this world result of produced or consequences of language. Shastras के अकॉर्डिंग स्फोटा की जो प्रॉपर्टी होती है उसका एक प्राइमरी मतलब बेसिक सा मतलब भी होता है, मुख्य अर्था, मतलब मुख्य प्लस अर्था। The philosophers of Sanskrit grammar held that the indivisible external utterance is called sphota. और जो इसका डिक्शनरी मीनिंग होता है स्फोटा का, इसका मतलब होता है बस्टिंग फोर्थ। ओके, तो ये वीडियो मैं यहीं पे एंड कर रही हूँ। जैसा भी लगा कमेंट करके बताओ, अच्छा लगा है तो लाइक करो। और ये रही मेरे इंस्टाग्राम की आईडी, यहाँ मुझे फॉलो कर सकते हो। इसका एक फ़ायदा ये है भी जो भी डाउट रहेगा डायरेक्ट डीएम कर सकते हो, मैसेज कर सकते हो। पर जब भी डीएम करना डायरेक्ट अपने क्वेश्चन के साथ किस टॉपिक में मुझे ये प्रॉब्लम है। और चैनल पर नए हो, चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दो, साथ ही साथ बेल आइकन प्रेस कर दो, तो जब भी मैं नई वीडियो डालूंगी तो उसकी नोटिफिकेशन मिल जाएगी। Thanks for watching, see you next time, bye bye.